Hello everyone, आज हम लोग पढ़ेंगे The True Beauty written by Thomas Carreo Poet कह रहे हैं, ऐसा इंसान जिससे pink cheeks पसंद है और वो इंसान जो बहुत सुन्दर lips की तारिफ करता है और साथी साथ, तारो जैसी आखे जिसकी होती है, चमकती रहती है उसको देख कर मेरे दिल में एक आग लग जाती है मतलब ये इंसान आउटसाइड ब्यूडी को देख कर ये इंसान प्यार में डूबा हुआ है So poet अब क्या रहे हैं, अब ये जैसे जैसे समय के साथ ये सब खराब हो जाता है क्या खराब हो जाता है? जैसे ये pink cheeks जो हैं वो समय के साथ सब हट जाते हैं, खराब हो जाते हैं और जो सुन्दर lips होते हैं वो भी उजड़ जाते हैं और साथी साथ आखों की जो तारों जैसे चमक होती हैं वो भी चली जाती है और साथी साथ वो आग जो आउटसाइड ब्यूटी को देखकर जो दिल में हमेशा आग लोग लगाए रहते हैं वो भी समय के साथ वो आग भी खराब हो जाती है क्योंकि आउटसाइड ब्यूटी नहीं रहेगी तो वो जो आग दिल में रहती है मतलब जो लोग चलाई रहते हैं वो भी खराब चली जाएगी आप पोईट कहा रहे हैं मगर एक ऐसा दिमाग जो बहुत स्मूद और स्मार्ट तरीके से सोचता हो यानि यहाँ पर पोईट माइंड की ब्यूटी के बारे में बात कर रहे हैं तो पोईट यही बोल रहे हैं एक ऐसा दिमाग जो बहुत स्मूद और स्मार्ट तरीके से सोचता हो जो बहुत ही जादा ब्यूटीफुल हो और उसके माइंड में ऐसे थौट्स हो कि वो थौट्स किसी को परिशान ना करे और साथ ही उसकी जो डिजायर हो वो बहुत ही जा यानी ना पहुचाए ऐसी कोई सोच हो और ऐसा कोई डिजायर हो कि जिससे किसी को भी तकलिफ ना पहुचे पोईट कह रहे हैं और साथी साथ उसके दिल में बराबर मांतरा में प्यार हो सबके लिए और यही प्यार को देख कर मतलब उसके दिल में बराबर सबके लिए इक रहती है वो कभी नहीं बुच्छती मतलब आउटसाइड ब्यूटी की जो लोग जब आउटसाइड ब्यूटी को देखते है उनके दिल में जो आग रहती है खाली आउटसाइड वाली ब्यूटी के लिए तो वो बुच जाती है एक समय आता है कि वो जो आग होती है फायर होत यह बुझ जाती है बट जो इनर ब्यूटी होती है जब लोग इनर ब्यूटी को देखते हैं तो वो जो आग दिल में रहती है इनर ब्यूटी के लिए वो कभी नहीं बुझती वो कभी खतम नहीं होती अब पोईट के रहे हैं जहां पर यह qualities नहीं है यह मन की खुब्सूरती और दिल में प्यार इस तरह की qualities जहां कहीं नहीं है तो वहांपर भले ही पिंक चीक्स हो और लिप्स हो और वो चमकती हुई आखे हो तो मुझे ना उनकी कोई जरूरत नहीं है मुझे उन चीजों से नफरत है मेरे लिए क्या मैटर करता है? मेरे लिए वो लोग मैटर करते हैं जिनकी इनर ब्यूटी होती है और यहीं पे ये पोयम भी फेनिश होती है ये पोयम बहुत छोटी थी और पोयेट ने इनर ब्यूटी के बारे में बताया है और साथी साथ आउटसाइट ब्यूटी के बारे में भी बताया है कि आउटसाइट ब्यूटी समय के साथ खराब हो जाती है, चली जाती है बट इनर ब्यूटी हमेशा रहती है So I hope कि आपको ये पोयम समझ में आई होगी और अच्छी भी लगी होगी अगर आपको ये पोयम अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर सरूर कीजिएगा तेंक्यू